गुड इवनिंग मेरे class 10th के प्यारे बच्चों, आज हम लोग चलेंगे जो हम लोग का प्रोज का नवा चैप्टर चल रहा है, Madam Rides the Bus. आज हम लोग इस चैप्टर के आपकी किताब के शुरुआत के तीन Long Answer Type Question को देखेंगे। मीन्स आपके किताब के इस चैप्टर में पाँच Long Answer Type Question दिए हुए हैं, तो जिसमें से आज की क्लास में हम लोग शुरुआत के तीन Long Answer Type Question को कवर करेंगे। बाकी बचे हुए दो अन्य Long Answer Type Question की क्लास आपको पेड क्लास के ग्रुप में देखने को मिलेगी। और अभी तक जितनी क्लासेस आपकी हो चुकी हैं, यदि उनमें से आपका कुछ भी छूटा हो तो आप चैनल की प्लेलिस्ट में जाइए। चैनल की प्लेलिस्ट में जाएँगे तो वहाँ पर आपको class 10th की नए सेशन की प्लेलिस्ट मिल जाएगी, जिसमें अब तक जितनी क्लासेस चली हुई हैं सारी क्लासेस एक शेड्यूल वाइज लगी हुई हैं, तो जहाँ से भी आपका छूटा हो आप वहाँ से देख करके पूरा कर सकते हैं। और इस सेशन का हम लोग का इंग्लिश में टारगेट है 100 आउट ऑफ 100 मार्क्स लाना, तो इसलिए आपकी जिम्मेदारी और बढ़ जाती है। जितनी भी क्लासेस आपको दी जा रही हैं आप हर एक क्लास को अटेंड करोगे, किसी भी क्लास को आप मिस नहीं करोगे। और एक क्लास केवल यूट्यूब के बच्चों के लिए है, पेड क्लास में पाँचों Long Answer Type Question कराए जा चुके हैं और उसका पीडीएफ भी दिया जा चुका है। तो इसलिए अगर पेड क्लास के बच्चे यहाँ पर आए हुए हैं तो प्यारे बच्चे आप लोग अपने पेड क्लास के ग्रुप में जाइए, वहाँ पर आपको इसकी क्लास मिल जाएगी, क्लास का पीडीएफ मिल जाएगा, तो आप लोग वहाँ से देख करके पूरा कर सकते हैं। और जो बच्चे अभी तक पेड क्लास में एडमिशन नहीं लिए हुए हैं, अगर आप एडमिशन लेना चाहते हैं तो यहाँ पर जो आपको नंबर दिया गया है seven three nine two nine three seven one seven two करके जो आपको नंबर दिया गया है, आप इस नंबर पे कॉल करके पेड क्लास में एडमिशन ले सकते हैं। बाकी प्यारे बच्चे पूरा प्रोसेस की पेड क्लास में एडमिशन कैसे लें, फीस स्ट्रक्चर क्या है, क्या-क्या चीज़ें उसमें आपको देखने को मिलेंगी, इसके बारे में विस्तार से क्लास के अंत में आपको बता दिया जाएगा। अब भैया जल्दी से हम लोग आज की क्लास से कनेक्ट होते हैं। तो क्लास पे चलने से पहले जो भी बच्चे चैनल पे पहली बार आए हैं, चैनल को सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक कर दें और class 10th की हर एक बच्चे तक वीडियो को शेयर कर दें। आप यार यहाँ पर देखिए आपका Long Answer Type Question लिखा हुआ है और उसके नीचे आपका देखिए पहला प्रश्न दिए हुए हैं, इन विच मैनर मीन्स किस तरीके से, डिड वल्ली कैलकुलेट मीन्स कैसे वल्ली ने गणना किया, प्लान मीन्स योजना बनाया, प्रिपेयर हरसेल्फ स्वयं को तैयार किया, फॉर दी राइड मीन्स यात्रा के लिए, ऑन दी बस मीन्स बस की, मीन्स बस की यात्रा के लिए, मीन्स वल्ली ने किस प्रकार अपनी बस यात्रा के लिए गणना किया, योजना बनाया और अपने आप को तैयार किया। तो भैया कैसे उसने योजना बनाया हुआ था, तो पहले तो वह लोगों की बात, बातों को बड़े ध्यान से सुनती थी और सुन करके उसने जो है बस यात्रा के लिए सारी इंफॉर्मेशन मीन्स सारी जो है जानकारी एकत्रित कर ली। और क्या-क्या जानकारी एकत्रित की हुई थी, जैसे कि जो है उसके गांव से शहर के बीच की दूरी कितनी थी, 6 मील की दूरी थी।
और समय कितना लगता था? 45 मिनट का समय लगता था। और जो है वह इस मिस बस यात्रा कब करेगी? एक से चार बजे के बीच में, जब उसकी मम्मी क्या करती थी, सोती थी दोपहर के समय में। तो ये सारी चीज़ें उसने योजना बना करके, गणना करके जो है सारी चीज़ों को उसने बेहतरीन ढंग से किया हुआ था। अब भैया देखिए, इसी को हम इस प्रश्न के उत्तर में लिखे हुए हैं। देखिए उत्तर कैसे लिखे हुए हैं। Valli plans her bus ride, means Valli योजना बनाती है हर बस राइड मीन्स अपनी बस की यात्रा का। मीन्स वल्ली अपनी बस यात्री की यात्रा की योजना बनाती है by listening carefully to conversation. Conversation means हो जाएगा बातचीत, केयरफुली मीन्स हो जाएगा ध्यान से, लिसनिंग मीन्स सुन करके, मीन्स बड़े ध्यान से बातचीत को सुन करके। किसके बातचीत को? बिटवीन हर नेबर्स मीन्स उसके पड़ोसी, एंड पीपल और वे लोग who regularly use the bus, जो बस का नियमित रूप से प्रयोग किया करते थे। मीन्स वल्ली अपने पड़ोसी और उन लोगों की जो नियमित रू-, नियमित रूप से बस का प्रयोग किया करते थे, उनकी बातचीत को ध्यान से सुन करके उसने बस यात्रा की योजना बनाया। अब आगे देखिए, शी आल्सो आस्क्ड, वह उनसे पूछती भी थी, a few questions from them, वह उनसे कुछ प्रश्नों को भी पूछा करती थी, किनसे? अपने पड़ोसी और उन लोगों से। शी फाउंड, उसने पाया, that the town was six miles from her village, कि शहर जो है उसके गांव से छह मील की दूरी पर है। दी बस फेयर वाज थर्टी पैसे, मीन्स बस का किराया थर्टी पैसे मीन्स तीस पैसा था, फॉर वन वे मीन्स एक तरफ का, और बस का किराया एक तरफ का तीस पैसा था। एंड दी बस ट्रिप, और बस का यात्रा टुक, टुक फोर्टी फाइव मिनट्स मीन्स पैंतालीस मिनट का समय लेता है। और बस की यात्रा कितने मिनट, मिनट की समय लेती है? पैंतालीस मिनट की समय लेती है। अर्थात उसे अपने गांव से शहर जाने में कितना समय लगेगा? पैंतालीस मिनट का समय लगेगा। सी डिसाइडेड, उसने निर्णय लिया, टू यूटिलाइज मीन्स प्रयोग करने का, the time of her mother's afternoon nap means जब उसकी माँ दोपहर में सोती थी उस समय का उसने सदुपयोग करने का जो है योजना बनाया फॉर the trip मीन्स अपनी बस यात्रा के लिए। उसने अपनी बस यात्रा के लिए जिस समय उसकी माँ सोती थी उस समय के सदुपयोग करने की योजना बनाया। She decided to take the one o'clock afternoon bus, उसने जो है दोपहर की एक बजे की बस पकड़ने की योजना बनाई, मीन्स पकड़ने का निर्णय लिया, डिसाइडेड है मीन्स निर्णय लिया। That reaches the town at one forty five, जो शहर को पहुंचा देगी एक बजकर के पैंतालीस मिनट। तो भैया पैंतालीस मिनट का समय लगती, लगती थी बस को पहुंचने में शहर ना, तो जो है उसने योजना बनाया, मीन्स उसने निर्णय, निर्णय लिया कि एक बजे वाली बस को प-, पकड़ेगी और एक बजकर के पैंतालीस मिनट वह शहर को पहुंच जाएगी। आगे देखिए, सो इसलिए she could be back home by, और वह घर वापस आ जाएगी बाई अबाउट टू फोर्टी फाइव मीन्स दो बजकर के पैंतालीस मिनट पर, दो बजकर के पैंतालीस मिनट पर वह घर वापस आ जाएगी।
As she would travel on the same bus, यदि वह उसी बस से यात्रा करती है, मीन्स यदि वह उसी बस से यात्रा करती है तो वह जो है कितने बजे वापस आ जाएगी, दो बजकर के पैंतालीस मिनट पर वापस आ जाएगी। भैया दो पैंतालीस पे कैसे आएगी, एक पैंतालीस पे बस शहर पहुंचेगी, पंद्रह मिनट वहां रुकेगी, दो बजे से चलेगी, पैंतालीस मिनट समय लगेगा, तो दो पैंतालीस पे बस आ जाएगी ना। तो भैया ये हो गया आपका पहले प्रश्न का सीधे सटीक उत्तर हो गया। एक बार से एक बार फिर से आप लोग देख लीजिए, उसके बाद हम लोग दूसरे प्रश्न पर चलेंगे। देखिए क्या लिखे हुए हैं, Valli plans her bus ride by listening carefully to conversation between her neighbors and people who regularly used the bus. She also asked a few questions from them. She found that the town was 6 miles from her village. The bus fare was 30 paise for one way and the bus trip took 45 minutes. She decided to utilize the time of her mother's afternoon nap for the trip. She decided to take the 1 o'clock afternoon bus that reaches the town at 1:45. आगे देखिए, so she could be back home by about 2:45 as she, uh, she would travel on the same bus. तो भैया ये हो गया पहले प्रश्न का उत्तर। अब हम लोग बढ़ते हैं दूसरे प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं, देखते हैं दूसरा प्रश्न आपका क्या है। यहाँ पर देखिए आपके सामने दूसरा प्रश्न है, दूसरे प्रश्न को ध्यान से समझिए। दिए हुए हैं कंपेयर मीन्स तुलना करिए, Valli journey to the city means Valli की शहर की यात्रा with her journey back home means वापस गांव की यात्रा की, मीन्स वल्ली के शहर की ओर या शहर की ओर यात्रा और वापस गांव की यात्रा की तुलना कीजिए। आगे दिए हुए हैं why was there a change means क्यों परिवर्तन था, क्यों अंतर था इन हर मूड मीन्स उसके मनोदशा में, और उसकी मनोदशा में क्या अंतर था। तो भैया क्या अंतर था उसकी मनोदशा में और क्यों अंतर था, मीन्स उसकी मनोदशा में परिवर्तन क्यों था। तो भैया शुरुआत में जब जा रही थी शहर की ओर तो वल्ली बहुत खुश थी ना, और आते समय उसने अपनी मुंडिया के नीचे वो जो है बैठ मुंडी को नीचे करके बैठी हुई थी और जो है मुंडिया को ऊपर उठाया ही नहीं थी और बहुत ही दुखी थी आते वक्त। काहे को ऐसा था, क्योंकि जाते समय उसने बहुत सारे दृश्यों को देखा था जिससे वह पूरी तरह से खुश हो गई थी, और उन सारे दृश्यों में एक गाय को भी उसने, उसने देखा हुआ था जिसे देख करके उसे खुशी महसूस हुई थी। लेकिन आते वक्त वही गाय मर करके उसी सड़क पर पड़ी हुई थी, तो इसलिए ये चीज उसे दुखी कर दी और ये चीज जिसे परेशान करने लगी, इसीलिए आते वक्त उसकी मनोदशा में परिवर्तन हो गया था, अर्थात वह बहुत ही ज्यादा दुखी थी। तो भैया ये हो जाएगा दूसरे प्रश्न का सीधे सटीक उत्तर हो जाएगा। अब देखिए हमने क्या लिखे हुए हैं, While on her way to city means जब जो है, अ, अ, while on her way to city Valli means जब वल्ली शहर को जा रही थी, saw a cow running very fast in the middle of the road, road के मध्य में उसने एक तेजी से दौड़ती हुई गाय को देखा था। Right in front of the bus, bus means हो जाएगा बस के जस्ट सामने, मीन्स बस के सीधे सामने उसने एक गाय को दौड़ते हुए पाया हुआ था। आगे है वल्ली एंजॉयड द सीन, और वल्ली ने इस दृश्य का आनंद उठाया था। सी सा उसने देखा life in the form of small cow, means एक छोटी गाय के रूप में उसने जीवन को देखा हुआ था। On her way back home, और जब वह घर वापस आ रही थी, she saw a dead cow, उसने एक मरी गाय को देखा लाइंग ऑन द रोड, जो रोड पर पड़ी हुई थी। मीन्स वापस आते हुए उसने एक मरी गाय को देखा जो रोड पर पड़ी हुई थी। It was hit by some speeding vehicle, यह किसी तेज चलती हुई वाहन से क्या कर दिया गया था, इसे हिट बाई मीन्स टक्कर मार दिया गया था, मीन्स यह किसी जो है तेज चलती वाहन से टकरा गई थी। सी रिकॉग्नाइज्ड इट, उसने उसे पहचान लिया, उसने उस गाय को पहचान लिया। It was the same cow, क्या पहचाना, it was the same cow, यह वही गाय है that filled her life with fun and joy, जो उसके जीवन को, अ, फन मीन्स आनंद और जॉय खुशी से भर दिया हुआ था। Only a few minutes before means कुछ समय पहले, जो उसके जीवन को खुशी और आनंद से कुछ समय जो है, कुछ समय पहले अब जो है भर दिया था, वह उस गाय को पहचान ली। सी रियलाइज्ड, उसने महसूस किया, how death can change the things, कैसे मृत्यु सारी चीज़ों को परिवर्तित कर देती है। उसने इस चीज़ का क्या किया, अनुभव किया, मीन्स महसूस किया। So the memory of the dead cow, इसलिए उस मरी हुई गाय की यादें, काउ हॉन्टेड वल्ली, वल्ली को क्या कर रही थी, परेशान कर रही थी, इसलिए उस मरी हुई गाय की यादें वल्ली को हॉन्टेड कर रही थी, मीन्स प्रताड़ित कर रही थी, परेशान कर रही थी। And she did not enjoy her remaining journey, और इसकी वजह से उसने अपनी बाकी बची हुई, रिमेनिंग मीन्स हो जाएगा बाकी बची हुई जर्नी मीन्स यात्रा का एंजॉय नहीं किया, मीन्स आनंद नहीं उठाया। तो भैया ये हो गया आपका दूसरे प्रश्न का सीधे सटीक उत्तर हो गया कि while on her way to city Valli saw a cow running very fast in the middle of the road right in front of the bus. Valli enjoyed the scene, she saw life in the form of a small cow. On her way back home she saw a dead cow lying on the road. It was hit by some speeding vehicle. She recognized it. It was the same cow that filled her life with fun and joy only a few minutes before. She realized how death can change the things. So the memory of the dead cow haunted Valli and she did not enjoy her remaining journey. तो भैया ये हो गया आपके दूसरे प्रश्न का सीधे सटीक उत्तर हो गया। अब हम लोग बढ़ते हैं तीसरे प्रश्न की तरफ, देखते हैं आपका तीसरा प्रश्न क्या है। और जल्दी से आप लोग वीडियो को लाइक कर दीजिए, अगर अभी तक आपने वीडियो को लाइक नहीं किया तो जल्दी से आप वीडियो को लाइक कर दीजिए। हम लोग तीसरे प्रश्न पर उसके बाद चलते हैं। यहाँ पर देखिए आपका तीसरा प्रश्न है, What was Valli's deepest desire, means Valli की सबसे डीपेस्ट मीन्स गहरी, डिजायर मीन्स इच्छा, और डीपेस्ट दिया मीन्स सुपरलेटिव डिग्री मीन्स अत्यंत गहरी इच्छा, मीन्स एकदम सुपरलेटिव मीन्स सबसे ज़्यादा वाली, मीन्स सबसे ज़्यादा वाली गहरी मीन्स अत्यंत हो जाएगा। मीन्स वल्ली की अत्यंत गहरी इच्छा क्या थी? तो भैया वल्ली की अत्यंत गहरी इच्छा क्या थी कि बस राइड थी ना, मीन्स बस की यात्रा करना ही उसकी अत्यंत गहरी इच्छा थी ना, ये हो जाएगा। आगे है कि फाइंड दी वर्ड्स मीन्स शब्दों को खोजिए एंड फ्रेजेस और वाक्यांशों को खोजिए इन दी स्टोरी मीन्स कहानी में, दैट टेल यू दिस, जो आपको इस चीज़ को बता रहे हूँ। मीन्स इस कहानी में उन शब्दों और वाक्यांशों को खोजिए जो आपको यह चीज़ क्या कर रही हो, बता रही हूँ कि वल्ली की सबसे गहराई से पूर्ण में सबसे अत्यंत गहरी इच्छा क्या थी। तो भैया अब चलें इस प्रश्न के उत्तर में देखिए क्या लिखे हुए हैं। अब पहले तो हम ले देखेंगे कि जो है उसकी सबसे जो है अत्यंत गहरी इच्छा क्या थी, उसका उत्तर देखिए। The deepest desire of Valli's means Valli की सबसे गहरी इच्छा was to enjoy a bus ride means bus की यात्रा का आनंद उठाना था। मीन्स वल्ली की सबसे गहरी इच्छा बस की यात्रा का आनंद उठाना था। There ran a bus between her village and the nearest town means उसके गांव और नज़दीकतम शहर के बीच में एक बस चलती थी। So she was able to fulfil her fulfil her desire, इसलिए वह अपनी इच्छा की पूर्ति कर सकती थी। द फॉलोइंग वर्ड्स, ये तो पहले प्रश्न का उत्तर हो गया। अब आगे देखिए, द फॉलोइंग वर्ड्स, ये सारे शब्द एंड फ्रेजेस और वाक्यांश टेल अस अबाउट दिस, इसके बारे में बताते हैं। अब कौन-कौन से शब्द बताते हैं, ये आपकी हमने सारे शब्द लिए हुए हैं और या फिर वाक्यांश लिए हुए हैं। कौन-कौन से? दी फैसिनेटिंग थिंग्स, उसने आकर्षक चीज कहा हुआ था, इसलिए पता चलता है कि वह जो है, अ, बस राइड की उसकी कितनी आजा प्रबल इच्छा थी। आगे है the sight of the bus, bus का दृश्य, a source are, a source of unending joy means कभी न समाप्त होने वाली खुशी का स्रोत। अ टीनी विश, एक छोटी इच्छा, crept into her head means उसके मन में घुस गई। ओवरवेलमिंग डिजायर मीन्स तीव्र इच्छा, लिसनिंग केयरफुली ध्यान से सुनना, डिस्क्रीट क्वेश्चंस मीन्स समझदारी पूर्ण प्रश्न, एंड स्टॉप द बस और जो है बस को रोको। ये सारे शब्द दिखाते हैं कि उसकी कितनी प्रबल इच्छा थी बस राइड की। तो भैया ये हो गया आपका तीसरे प्रश्न का सीधे सटीक उत्तर हो गया। एक बार फिर से देख लीजिए, उसके बाद हम लोग क्लास की समाप्ति करेंगे। The deepest desire of Valli's wa-, uh, Valli's was to enjoy a bus ride. There ran a bus between her village and the nearest town, so she was able to fulf-, uh, fulfill her desire. The following words and phrases tell us about this. अब फॉलोइंग वर्ड्स में क्या है? The fascinating things, the sight of the, uh, sight of the bus, a source of unending joy, a tiny wish, wish crept into her head, Overwhelming desire, listening carefully, discreet questions and stop the bus ETC. Means ये सारे शब्द थे जिससे पता चल रहा था। तो भैया ये हो गया आपका किस प्रश्न का उत्तर हो गया, इस तीसरे प्रश्न का सीधे सटीक उत्तर हो गया। अब हम लोग क्लास की समाप्ति यहीं करेंगे। इसमें दो तीन जो प्रश्न अतिरिक्त बचे हुए हैं उन दो तीन प्रश्नों का आपको आंसर पेड क्लास के ग्रुप में मिल जाएगा। पेड क्लास में कैसे एडमिशन ले, क्या-क्या चीज़ें मिलेंगी, यहाँ पर देखिए पेड क्लास में आपका यहाँ पर पहले तो फैसिलिटीज़ लिखा गया है, यहाँ पर आपका इंग्लिश का कंप्लीट सिलेबस कराया जाएगा, means first paper plus grammar पूरी तरह से कंप्लीट कराया जाएगा और पूरे क्लास का आपको पीडीएफ प्रोवाइड किया दिया जाएगा। डाउट्स क्लासेस चलेंगी, टेस्ट आपका वीकली और मंथली होगा, मॉडल पेपर कराया जाएगा और रिविजन सीरीज आपको पेड क्लास के ग्रुप में देखने को मिलेगी। और इस पेड क्लास का टारगेट कितना है, इंग्लिश में आपको 100 आउट ऑफ 100 मार्क्स के लिए पूरी तरह से तैयार करना और फीस केवल चार सौ निन्यानवे रुपये है। ये पूरे सेशन के लिए है जब तक आपकी बोर्ड परीक्षा नहीं हो जाती। और आप फीस पेमेंट कैसे कर सकते हैं, आप गूगल पे, फ़ोन पे, पेटीएम, भीम ऐप, इनमें से किसी भी माध्यम का प्रयोग करके आप पेमेंट कर सकते हैं। अगर आप इनमें से किसी भी माध्यम का प्रयोग करके पेमेंट कर रहे हैं तो यहाँ पर जो आपको नंबर दिया गया है seven three nine two nine three seven one seven two करके जो आपको नंबर दिया गया है, इसी नंबर पर आपको पेमेंट करने हैं। अगर आप इनमें से किसी भी माध्यम का प्रयोग करके पेमेंट कर रहे हैं। या फिर आपको यहाँ पर एक बैंक डिटेल दिया गया है, आप इस बैंक डिटेल का भी प्रयोग करके पेमेंट कर सकते हैं। या फिर आपको यहाँ पर कुछ क्यूआर कोड दिए गए हैं, आप इन क्यूआर कोड को स्कैन करके भी पेमेंट कर सकते हैं। और पेमेंट करने के बाद आपको पेमेंट का स्क्रीनशॉट लेना है, उस स्क्रीनशॉट को आपको इसी number seven three nine two nine three seven one seven two करके जो आपको नंबर दिया गया है, इसी नंबर पर स्क्रीनशॉट को व्हाट्सएप कर देने हैं। व्हाट्सएप करने के बाद आपको एक फॉर्म भेजा जाएगा, उस फॉर्म को आपको फिलअप करने होंगे। फॉर्म को फिलअप करने के बाद आपको 24 घंटे के अंदर ही पेड क्लास के ग्रुप में ऐड कर दिया जाएगा। बाकी प्यारे अगर किसी भी प्रकार की कोई भी दिक्कत पेमेंट की रिकॉर्डिंग आ रही है तो आप इसी नंबर पर चौबीसों घंटा कॉल कर सकते हैं, व्हाट्सएप मैसेज कर सकते हैं, आपकी कॉल और व्हाट्सएप का रिप्लाई किया जाएगा। तो भैया ये पूरा एडमिशन प्रोसेस हो गया। अब भैया हम लोग क्लास की समाप्ति ही करते हैं। जो बच्चे चैनल पे पहली बार आए थे चैनल को सब्सक्राइब कर लेंगे, वीडियो को लाइक कर देंगे और class 10th के हर एक बच्चे तक वीडियो को शेयर कर देंगे। और कुछ बेहतरीन लाइनों के साथ क्लास की समाप्ति करते हैं। देख लेना जिंदगी में मेहनत से मिले फल का स्वाद किस्मत से मिले फल के स्वाद से ज़्यादा मीठा लगेगा। इसलिए भैया मेहनत करिए, मेहनत करने के बाद आप, आपको जब कोई चीज़ मिलेगी ना तो उसका और आनंद रहता है, मीन्स उसकी खुशी अलग खुशी होती है। तो इसलिए आपसे उम्मीद करते हैं कि आप मेहनत में कोई कमी नहीं करेंगे और इन्हीं उम्मीदों के साथ सेशन की समाप्ति करते हैं। मिलते हैं अगली क्लास में इस चैप्टर की अंतिम क्लास के साथ। तब तक आप लोग अपना ध्यान रखें, अपने परिवार का ध्यान रखें। लव you all प्यारे बच्चों।